हेलो एवरिवन तो आज का टॉपिक है स्पेशों इस्पेशों का नॉर्मल मेनिंग है फिरमेशन ओफ नुसीच नए इस्पीचीच का बनना है इस्पीचेज है स्प्पीचीच है ग्रूप ऑफ औरिवेशार हैं जो दीप्रोडेक्टिवली आइसॉलेटेड़ है तो नहीं है , जैसे होस की स्पेशीज है वह होस के साथ मैटिंग करेगी जैसे कुछ नहीं है रिप्रोडेक्टिबली आइसोलेटेटल होते हैं , ए स्पेशीज का फोर्मेशन पीसे होता है , यह दो रेजन से हो सकता है मतलब दो रीजन से होता है new species का formation दो रीजन से होता है एक है allopatric और एक है sympatric तो allopatric में होगा reproductive isolation due to geographical barrier या physical barrier हो गया किसी भी geographical barrier की वज़े से species का formation होना allopatric species का लाता है और a sympathetic species है reproductive isolation without any physical distance and barrier parents species के साथ में रहके ही new species का formation बीना किसी बात की तो वह sympatric species का लाता है तो वह sympatric species का लाता है allopatric allopatric species में geogropical barrier की वज़े से हो सकता है new species का formation geogropical barrier जैसे की mountain है glacier है river है कुछ भी हो सकता है तो इसका example है grand canyon squiral यह example है इसका यह है अमेरिका की बात है जो मतलब एक river है river है अभी भी है तो river के दोनों तरफ पे squiral रहती इदर भी और इदर भी तो यह इदर वाली इदर भी आ सकती थी इदर वाली इदर भी आ सकती थी और इनके बीच में एदर सकते थे यह इंसे मैटिंग कर सकते थे अब दीरे-दीरे क्या हुआ रीवर मतलब गर्त खाई बन गया यह नदी यह दीरे-दीरे दीरे बहुत ज़्यादा अंदर मतलब खाई सा बन गया सेंकड़ो पिठ नीचे गर्थ बन गया तो इधर वाली स्क्वाइरल इधर नहीं जा सकती और इधर वाली स्क्वाइरल इधर नहीं जा सकती तो यह स्क्वाइरल इससे मेंटिंग नहीं कर पाता है और यह स्क्वाइरल इससे मेंटिंग नहीं कर पाता है तो यह है जो ग्रोपिकल बेरियर की वज़े से इस्पेसियेशन का पॉर्मेशन और यह एलोपेट्रिक इस्पेसियेशन का एक्जामपल है अब है Sympatric Spaciation, Sympatric Spaciation में होता है Reproductive Isolation Without Any Physical Distance or Barrier मतलब इसमें किसी barrier का कोई रोल नहीं होता है environment का, इनमें बिना किसी बात की mutation हो जाता है parents के साथ साथ रहते रहते भी isolated हो जाते है और mutation हो जाता है, तो यह है Sympatric Spaciation इसके example के इंदर बात करेंगे हम एक insect की जिसका नाम है Apple Maggot Fly यह example है, अमेरिका का example है यह लगबग 200 years ago पहले की बात recently है तो यहां पे होर्थोरन के trees थे अमेरिका में जहां पर यह fly रहते थे यहीं पे इनका portion बगेरा होता, तो यह यहीं पे रहते थे है हम क्या हुआ अमेरिका में Apple के पेड्ड नहीं होता है, में जहां पर यहां पर अपर जट लगाय जाते हैं तो इन चीजले ही कुछ fly इधर एपल के children पर रायने लग जाती है कुछ यहँल इंदर पर याग परAL में के फर्यां के उसले हैं बगेरा होता है और इनका हो तो अनके फ्रूट्स पे पोर्मेशन होता है और यह यहीं पे रहते हैं ना तो यह इदर जाते हैं ना यह इदर वाड़े इदर आते हैं ना तो ये इदर जाते हैं ना ये इदर वाम इतर जाते हैं। अब धीरे दीरे इनमें इस् कुछ प्लाइ इधर आ गई और यहीं पे एक बिना किसी बात के स्पीशीज का फॉर्मेशन हो गया तो यह है सिंपेट्रिक स्पीशीएशन का एक्जामपल